हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने पसंदीदा चैनल study IQ premium में। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और बड़े अच्छे तरीके से अपने एग्ज़ाम की तैयारी में लगे हुए होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम जो लेने वाले हैं ट्रेड सफाई कर्मचारी का एमसीक्यू, जो कि पार्ट थ्री आज लेने वाले हैं। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे साथ नहीं जुड़ रहे हैं वो चैनल को लाइक और subscribe जरूर कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे हमारा कोई भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, पूरा टेस्ट ज़रूर दें और कितना स्कोर कर पा रहे हैं ये आंसर कमेंट में ज़रूर बताएं। ठीक है, कितना आपका स्कोर हो पा रहा है। अगर कम स्कोर हो पा रहा है तो आप हमारी जो पुरानी वीडियो डली हुई हैं उनको पहले आप रेगुलर क्लासों को देखें और उसके बाद अपने इस टेस्ट को दें। ठीक है, आपका स्कोर अच्छा हो पाएगा। जिस भी बच्चे ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो Telegram चैनल ज्वाइन कर ले, उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वीडियो जो हमारी रेगुलर क्लास हैं उनका भी लिंक जो है आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है, चलिए अपने क्वेश्चनों को लेते हैं और क्वेश्चनों को सीरीज़ को देखते हैं और अपना आंसर ज़रूर देते रहें। साथ के साथ आप कितना सही कर पा रहे हैं चेक ज़रूर करते रहें और पढ़िए, बढ़ते हैं अपने क्वेश्चनों की तरफ, देखते हैं आज कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आए हैं। क्वेश्चन है पहला आपका, टॉयलेट साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है? एक सफाई कर्मी जो है आपके टॉयलेट साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल करेगा? तो देखिए इसमें ऑप्शन दे रखे हैं, A red Harpic, B Domex, C blue Harpic या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा जो कि आपके टॉयलेट के लिए साफ करने के लिए केमिकल इस्तेमाल में लाया जाता है। इन चारों ऑप्शन में से आपको सही टिक करना है और कमेंट में आंसर ज़रूर देना है कि आपका आ, सही आंसर क्या होने वाला है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन सी ब्लू हार्पिक। ठीक है, जो ब्लू हार्पिक है आपका टॉयलेट को साफ करने के लिए इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। नीला हार्पिक इसका हिंदी का नाम होगा, तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फ्लोर, फर्श, ग्राउंड को साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है? देखिए ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, ए काला हिट या Mortein, B Colin, C red X या डी लाइजोल या फिनाइल। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, इसमें कौन सा राइट आंसर आपका होने वाला है। जो आपका फ्लोर, फर्श, ग्राउंड को साफ करने के लिए किस केमिकल का आपको इस्तेमाल किया जाता है, तो राइट आंसर टिक करेंगे। देखिए इसका राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन डी लाइजोल और फिनाइल जो है आपके फ्लोर और ग्राउंड को साफ करने के लिए आपके इस्तेमाल में लाए जाते हैं। ठीक है, याद रखेंगे ऑप्शन आपका लाइजोल और फिनाइल फर्श को साफ करने के लिए। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है, आ, स्विमिंग पूल साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है? जो स्विमिंग पूल होते हैं आपके, उसको इस्तेमाल जो साफ़ करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, तो किस केमिकल को इस्तेमाल में लाया जाता है? देखिए राइट आंसर आपके दे रखे हैं ammonia, B sulphur dioxide, C chlorine या डी सल्फ्यूरिक एसिड। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, कौन सा होगा सही आंसर। तो देखिए स्विमिंग पूल को साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है एक सफाई कर्मी द्वारा, तो ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, जो कि आपके स्विमिंग पूल से कई बार आया है। देखिए इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन सी है क्लोरीन। ठीक है, जो क्लोरीन है आपका, ये जो है आपका स्विमिंग पूल को साफ करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, जो पानी को शुद्ध करने में काम में लाया जाता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको, राइट आंसर आपका क्लोरीन होगा। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या रहने वाला है। देखिए अगला क्वेश्चन है, गटर टैंक को साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है? जो आपके गटर होते हैं, जो लेटरिन के बाज़ारों में तो गटर होते हैं, जो गटर होते हैं बाज़ारों में, उनको साफ करने के लिए किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है? गटर हो या लेटरिन का टैंक हो, तो उसको साफ करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन है Windex, B red X, C phenyl या डी हार्पिक। तो राइट आंसर आपको टिक करना है इनमें से, कमेंट में आंसर ज़रूर देना है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। देखिए राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी रेड एक्स। जो रेड एक्स केमिकल्स होता है इससे इससे गटर को साफ किया जाता है। ठीक है, गटर टैंक जो होता है इससे साफ किया जाता है उसको। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है, फूल झाड़ू का उपयोग कहाँ किया जाता है? जो आपकी फूल झाड़ू होती है इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है, इसमें पूछ रहा है। तो राइट आंसर आप देखेंगे, इसमें ऑप्शन दे रखे हैं। ए है मैदान या सड़क पर, बी खुरखुरी सतह पर, जो आपकी खुरखुरी सतह होती है उन पर, या सी गीली सतह पर, जो पानी की गीली सतह होती है उन पर किया जाता है, या डी चिकनी सतह पर। तो राइट आंसर टिक करना है। और जिस भी फ्रेंड्स ने हमारा चैनल subscribe नहीं किया है वो चैनल को subscribe कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंडों के साथ शेयर करें और कमेंट में आप आंसर आप ज़रूर दें, क्योंकि ये जो सीरीज़ चलाई जा रही है आपके लिए इसीलिए चलाई जा रही है कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल इसमें अपर हो जाए। ठीक है, अगर आपका स्कोर इसमें कम आ रहा है तो आप हमारी पिछली जो क्लासें पढ़ी हुई हैं ट्रेड से संबंधित क्वेश्चनों की, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं, उनका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड हो जाएगा। ठीक है, देखिए आंसर इसका देखेंगे, आंसर होगा इसका ऑप्शन डी चिकनी सतह पर। जो आपकी फूल झाड़ू होती है इसको चिकनी सतह पर इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे आपको फूल झाड़ू का जो उपयोग किया जाता है, जो आपके पक्के मकान होते हैं, जहाँ पे आपके पक्के फर्श होते हैं या पक्के आ, मकान होते हैं, वहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है सफाई के लिए। ठीक है, नॉर्मल सफाई के लिए इसका प्रयोग किया जाता है फूल झाड़ू का। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मकड़ी के जाल से भरी जगह को किस झाड़ू से साफ किया जाता है? ठीक है, जो मकड़ी के जाले लग जाते हैं घरों में या दीवारों पर या कोनों में, तो उसको जो ऊंचाई पर जो होते हैं उनको साफ करने के लिए किस झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है? देखिए ऑप्शन ए है प्लास्टिक झाड़ू से, बी नारियल झाड़ू से, सी है बांस झाड़ू से, या डी फूल झाड़ू से। तो कौन से झाड़ू से उसको इस्तेमाल में लाया जाता है साफ करने के लिए मकड़ी के जालों को, ये पूछ रहा है। चारों ऑप्शन में से आपको राइट आंसर टिक करना है और कमेंट में आंसर ज़रूर देना है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है अगर पसंद आ रही है तो, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन ए, जो प्लास्टिक झाड़ू होती है, आपने देखी होगी घरों में जो प्लास्टिक के लंबे लंबे उसमें तार लगे हुए होते हैं, थोड़े नॉर्मल से मुलायम से जो लगे होते हैं, तो वो जो प्लास्टिक की झाड़ू होती है उसको ही मकड़ी के जाले साफ़ करने के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता है। ध्यान ज़रूर रखेंगे कि मकड़ी के जाले अगर ट्रेड टेस्ट में आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे कि प्लास्टिक झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है मकड़ी के जाल को साफ़ करने के लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, सूखा कचरा किस कलर के कूड़ेदान या डस्टबिन में डाला जाता है? ये पूछ रहा है कि जो आपका सूखा कचरा होता है उसको जो है आपके किस कलर के कूड़ेदान या डस्टबिन में आप डालेंगे, ठीक है। तो ये आपको नॉर्मली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपके ट्रेड टेस्ट में, तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। आपको अब की बार तो पचास नंबर का अलग से पेपर भी आ रहा है, तो वहाँ पे आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। ए है हरे कूड़ेदान में, बी पीले कूड़ेदान में, सी नीले कूड़ेदान में, या डी काले कूड़ेदान में। तो इनमें से राइट आंसर आपको टिक करना है किस कूड़ेदान में आपका सूखा कचरा डस्टबिन में डाला जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे किस में डाला जाता है। राइट आंसर अपना कमेंट में ज़रूर देंगे और आप कितने सही कर पाए हैं उसका भी आंसर आप कमेंट में देंगे, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी, नीला जो कूड़ेदान होता है उसमें सूखे कचरे को डाला जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे आप, नीले नीले का जो उपयोग किया जाता है सूखे कचरे का डालने के लिए किया जाता है, और हरे कूड़ेदान का उपयोग आपके लिए जो आपका गीला कचरा होता है उसको डालने के लिए किया जाता है, ठीक है। जैसे फल हो गए, उनके छिलके हो गए, उनको जो है सूखे उसके हरे कूड़ेदान में उसमें डाला जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे जो आपके पत्ते होते हैं सूखे उसको नीले कूड़ेदान में डाला जाता है और गीले के लिए हरे कूड़ेदान का प्रयोग किया जाता है। आगे की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन है पीले येलो कूड़ेदान का कोडिंग क्या होता है? तो देखिए इसमें कोडिंग से क्वेश्चन आपके हर एक बार पूछे जाते हैं, तो सभी को हम एक एक करके सभी कूड़ेदान को जो कोडिंग है सभी को एक एक करके हम लेंगे, और एक भी जो क्वेश्चन है आपका जो हमारी क्लासों से रह गया है उनको सभी को हम इस क्लास में कवर कर लेंगे, ठीक है। एमसीक्यू के माध्यम से सभी क्वेश्चनों को हम इनमें कवर करेंगे, तो आप ज़रूर ध्यान दें। देखिए ऑप्शन दे रखे हैं, ए थर्टी सिक्स एल, छत्तीस L, B forty four L, चौवालीस एल, या सी सिक्सटी वन एल, या डी सेवेंटी वन एल। तो राइट आंसर आपको टिक करना है और कमेंट में आंसर ज़रूर देना है। देखिए इसका राइट आंसर जो होना है ऑप्शन बी चौवालीस एल, जो पीले डस्टबिन या कूड़ेदान का कोडिंग जो होता है आपका, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा चौवालीस एल। ठीक है, ध्यान जरूर रखेंगे, आपके जो भी कूड़ेदान के हम कोडिंग जो बता रहे हैं उनको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे और इनके उपयोग को भी आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगर आपने हमारी वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सारी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। सभी के अलग अलग वीडियो वहाँ पे पड़े हुए हैं सफाई कर्मचारी से संबंधित। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपका, यदि सेफ्टी टैंक भरा है तो क्या टॉयलेट फ्लश होगा? तो इसमें नॉर्मल सा पूछ लिया है आपसे कि यदि आपका सेफ्टी टैंक जो घरों में होता है अगर वो भर गया है या उसमें पानी फुल हो गया है या मल जो है मल से वो फुल हो गया है, तो उसको अगर हम फ्लश करेंगे, अगर फ्लश लगा हुआ है उसमें, तो क्या उसमें फ्लश वो हो जाएगा? तो देखिए ऑप्शन दे रखे हैं इसमें, ए ऑप्शन है नहीं, बी हाँ हो जाएगा, सी ऑप्शन है पहले ही पता लग जाएगा, तो और डी ऑप्शन है ए बी दोनों हो सकते हैं। तो दोनों ही संभावनाएं हो सकती हैं इसमें, ये कहना चाह रहा है। तो राइट आंसर अपना टिक करेंगे और कमेंट में आंसर ज़रूर देंगे, ठीक है, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए नहीं, जो सेफ्टी टैंक है अगर भरा हुआ है आपका तो टॉयलेट फ्लश नहीं होगा, ठीक है, आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगर आपसे नॉर्मली पूछ लिया जाए वहाँ पे ट्रेड टेस्ट में, आपसे ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं नॉर्मल, जो सफाई कर्मचारी होती हैं उनसे, कि आपके अगर टॉयलेट आपका भरा हुआ है तो अगर हम फ्लश करेंगे तो क्या वो फ्लश हो जाएगा, तो आप किस आधार पर उसमें जवाब देंगे, तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे कि अगर टॉयलेट भरा हुआ है या सेफ्टी टैंक भरा हुआ है तो फ्लश नहीं होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका और लास्ट क्वेश्चन, नालों में से गंदगी को किस औजार या उपकरण से उठाया जाता है? जो आपके गंदे नाले होते हैं या नालियाँ होती हैं उनमें से जो गंदगी है किस औजार या उपकरण के द्वारा निकाली जाती है, ये आपसे पूछ रहा है। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, कौन सा सही आंसर होगा जो आपके नालों और गंदगी को साफ करने के लिए किस औजार का उपयोग लाया जाता है। देखिए ऑप्शन आपके दे रखे हैं, ए कुदारी से, बी फावड़े से, या सी बेलचा से, या डी कांटा बेलचा से। देखिए इसमें ऑप्शन दे रखे हैं चार आपके सामने, आपको राइट आंसर आपको टिक करना है और कमेंट में आंसर आपको बताना है कि आप कितने सही कर पा रहे हैं। तो देखिए ऑप्शन आप बताएंगे कौन सा सही होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए कुदेरी से, फावड़े से, बेलचा से, कांटा बेलचा से। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कांटा बेलचा से, ठीक है। राइट आंसर आपका डी होगा कांटा बेलचा से, ठीक है। नाले में जो गंदगी और नालियों में जो गंदगी होती है उसको साफ करने के लिए कांटा बेलचा का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो अगर सीरीज़ आपको पसंद आ रही है तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और subscribe ज़रूर करें चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंडों के साथ शेयर करें। बड़ी मेहनत से आपके लिए ये क्वेश्चन और ये वीडियो बनाई जाती है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Telegram चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। अगर आपका स्कोर इसमें कम हो पा रहा है तो आप हमारे जो पुरानी वीडियो पड़ी हुई हैं उनका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम प्रोवाइड करा देंगे, वहाँ से जाकर उन सभी वीडियो को पहले देखें और आप बड़े ढंग से आप इस टेस्ट को दें तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल अपर हो जाएगा। ठीक है, आप अच्छे से क्वेश्चन को सही कर पाएंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही क्वेश्चनों के साथ और ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ। चलिए ओके, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।